तो देवियो सजनो दिल थाम के बैठी क्योंकि आज इस फोन की हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं कोई आम स्मार्टफोन नहीं है इस फोन के अंदर आपको बहुत बड़ी बैटरी मिल जाती है 10,080 mh लगबग 11,000 mh की बैटरी दी गई है हम बात कर रहे हैं Doji S80 स्मार्टफोन के बारे में चलिए इस फोन की अन्बोक्सिंग कर लेते हैं सबसे पहले हमें जो बोक्स में मिलता है वो है ये मुबाइल फोन जो देखने में बहुत बड़ा लगता है और काफी वजनदार भी है क्योंकि इसके अंदर आपको 10,080 mh की बैटरी है जो इस फोन को पावर देती है साथ ही केसिंग है जो इसको बढ़ाती है इसी के इलावा अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे तो इस पेपर पर कुछ स्पैसिफिकेशन और बटनों की पोजिशन लिखी हुई है कि कौन सा बटन कहां पर है इसको अभी साइड में रखते हैं और आगे बोक्स के कंटेंट देख लेते हैं तो सबसे पहले एक और स्माल बोक्स हमें इसमें मिल जाता है जिसके अंदर कुछ यूजर मैनुवल और एक सिम इजक्टर पिन दी गई है साइड में रखते हैं उसके बाद हमें यहाँ पर एक क्लिप मिलती है जिसकी मदद से आप फोन को कहीं भी टांग सकते हैं ग्रिपिंग के लिए ये दी गई है आगे आने वाली वीडियो मैं दिखाऊंगा कैसे आप इसका यूजर करेंगे साइड में रखते हैं इसको भी उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एक एंटीना दिया गया है जिसको आप फोन पर लगाकर एजे वोकेटो की काम में ले सकते हैं फोन को इसके बाद नमबर आता है इस छोटे बोक्स का जिसके अंदर फोन की कुछ एसेसरीज दी गई है सबसे पहले तो हमें यहाँ पर एक कवर मिलता है जो क्लिप मैंने बताया था आपको शुरू में वो इसमें लगके यह फोन में लगेगा पर एक OTG केबल मिलती है उसके बाद एक USB टाइप C डाटा केबल यानि चार्जिंग के लिए केबल मिल जाती है उसी के साथ आपको एक type C 2 3.5 mm का converter भी दिया जाता है last but not the least एक charger दिया गया है जो कि Qualcomm Quick Charge 3.0 को support करता है वो बैटरी को fast तरीके से charge करता है नोर्मल अगर आप phone को charge करेंगे तो लगबग 10 से 12 घंटे लग जाते हैं लेकिन इस charger की विदल से आप साड़े 3 से साड़े 4 घंटे में ये phone को full charge कर पाएंगे तो box content में इतना ही था आप रखते हैं side में और phone की कुछ specification की और बात कर लेते हैं फोन कौन करता हूं तब तक आपको physical overview देतेता हूं तो इस phone के अगर आप left side में देखेंगे तो सबसे पहला तो आपको sim tray मिल जाती है उसी के नीचे आपको एक PTT बटन दिया गया है और एक SOS emergency calling के लिए बटन दिया गया है जिसकी में दर से आप emergency call कर सकते हैं और PTT बटन से आप walkie talkie में phone को convert कर सकते हैं उसके right side में देखेंगे तो volume up down का बटन दिया गया है साथ ही power button मिल जाता है 5.99 inch की full HD plus display मिल जाती है camera section की और बढ़ें तो phone में rear side में dual setup देखने को मिलेगा 12 megapixel और 5 megapixel का front में आपको 16 megapixel का selfie camera दिया गया है octa core phone में processor है 6 GB की RAM है और 64 GB का internal storage मिल जाता है SD card आप लगा सकते हैं hybrid SIM slot दिया गया है phone की battery की बात करूं तो 10,080 mh की phone में बड़ी battery मिल जाती है जिसका 1300 घंटे के आसपा standby का time है और आप लगातार 72 hour तक इसमें video playback कर सकते हैं 96 hour तक आप phone को walkie-talkie लगातार यूज कर पाएंगे तो कुछ इस तरह की phone की specification बनती है और इस phone में आपको waterproof मिल जाता है, dust proof मिल जाता है, mud proof मिल जाता है, shock proof यानि जितने भी proof आपको मिलते हैं वो सब इस phone में दिये गए हैं चलिए मैं कुछ test आपको करके दिखाता हूँ चलिए में आपको पाएंगे एक अएय के टाशारे मैंदर्न प्रप्रां भींचारे दो, horseुषping मैं राजरिबस ऑक को क Очके कil का जिये हो अढू मैंा कि क अदरते हैं, पिका गल को आशाननों single कि अर प्सके खच्छ़私ं Bi bayi झाल झाल तो दोस्तो सभी टेस्ट चाहिए वो मटे टेस्ट हो वाटर टेस्ट हो ड्रोप टेस्ट हो सब में ये फोन सर्वाइब कर गया एक हलकी सी खरोंच भी नहीं आई है फोन पर तो कुछ इस तरह की एक्स्ट्रीम कंडिशन के लिए फोन बना है तो दोस्तो ये था डोजी S80 सभी लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं अगर आप फोन की फूल स्पैसिफिकेशन या खरीदना चाहते हैं तो आप नीचे दिएगे लिंक को जरूर से चेक कीजिएगा और कोई टेस्ट अगर आप चाहते हैं इस फोन का तो कमेंट में जरूर बताइएगा और साथ ही पताइएगा आपको फोन कैसे लगा मैं फिर आपसे मिलता हूं को रैसी उडियों तब तक के लिए अपना अपनों का ख्याल रखेगा टेक केर बाई बाई